Bageshwar जिले के गरुड़ पुरानी बाजार का ऐतिहासिक lohe ka pul राहगीरों के लिए खतरे का सबब बना हुआ है। दरअसल इस पुल का निर्माण ब्रिटिश काल में किया गया था, तो वहीं यह पुल विकासखंड मुख्यालय समेत कई ग्राम सभाओं को गरुड़ बाजार से जोड़ता है। इस दौरान स्थानीय लोगों ने बताया कि दिन भर सैकड़ों लोग इस पुल से पैदल और दोपहिया वाहन से आवाजाही करते हैं। वहीं इन दिनों हो रही बारिश से पुल पर पानी जमा होने के कारण लगातार फिसलन पैदा हो रही है, जिससे कई बार गांव के दर्जनों लोग चोटिल हो चुके हैं। साथ ही अब स्थानीय लोगों ने प्रशासन और जिला पंचायत से लोहे के पुल पर सीमेंट की स्लैब डालकर जल निकासी की व्यवस्था करने की मांग की है।
गरुड़ पुरानी बाजार स्थित लोहे की पुल इन दिनों आम राहगीरों के लिए खतरे का सबब बनी हुई है। ब्रिटिश कालीन यह जो पुल है वो ऐतिहासिकता को दर्शाता है। इन दिनों जो बारिश हो रही है, लगातार बारिश के चलते लोहे की जो पुल है उस पर फिसलन पैदा हो रही है और दर्जनों जो लोग हैं यहाँ पर घायल हो चुके हैं। यहाँ पर जो है दोपहिया वाहन सवार भी चलते हैं और दिन में सैकड़ों की तादाद में लोग यहाँ पर इस पुल से आवागमन करते हैं। गरुड़ ब्लॉक मुख्यालय समेत दर्जनों ग्राम सभाओं को यह पुल जोड़ती है। साथ ही जो टीट बाजार का जो क्षेत्र है उसको भी गरुड़ मुख्य बाजार से यह पुल जोड़ने का काम करती है। वहीं बार बार दुर्घटना होने के चलते स्थानीय लोगों की अब मांग है कि जिला पंचायत की ओर से या फिर प्रशासन की ओर से इस लोहे की पुल पर सीमेंट की स्लैब डाली जाए और जल्द ही जल्द इस पर नाली निकासी की भी व्यवस्था की जाए, जिससे कि पुल पर पानी न रुके और कोई भी दुर्घटना यहाँ पर न हो सके। News thirty one के लिए गरुड़ से प्रमोद जोशी।
इस पुल से रोज़ाना पाँच सौ छः सौ आदमी गुजरते हैं। ये ये जो पुल है, ये मेन पुल मटेना जिनखोला बंड और यहाँ से गारीगोल से आम लोगों का एक पैदल मार्ग है, जो कि काफ़ी दुर्घटना को दावत देने वाला हो रहा है। और शासन प्रशासन से इसमें निवेदन है कि और जिला पंचायत से हमारा भी आग्रह है कि भाई इस पुल में पानी निकासी की समस्या को समस्या को तुरंत इसमें उसका हल निकाला जाए।
खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।